कि आज हम साइन्स टू को फर्स चेप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चेप्टर का नाम है हेरिडिटी एन इवोलुशन तो सबसे पहले हम यह जानना होगा कि what is हेरिडिटी, हेरिडिटी क्या है, हेरिडिटी जो होता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में जो पास होता है, उसे कहते हैं हेरिडिटी, तब प्रॉपर डेफिनेशन ऑफ हेरिडिटी हेरिडिटी इस दर ट्रांसफर ऑफ बायलोजिकल चेरेक्टर्स फ्रॉम बन जनरेशन टू अनदर वाया जीन्स हम सब अपने पैरेंट्स के जैसे क्यों दिखते हैं क्योंकि उनका जीन्स जो है वो हेरिडिटी जो प्रॉसस है उसके थ्रू हमारे अंदर आया है इसलिए हम अपने पेरेंट्स के जैसे दिखते हैं, या कोई दी आप स्कीम जो होता है, अपने पेरेंट्स से इसके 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 जैसा होता है, या न? है यह टिजिस की वजह से हम अपने पैरेंट्स जैसे दिखते हैं लेकिन हम एक्सेक्ली उनकी जैसे नहीं दिखते हैं उसका एक रीजन है कि वैरियेशन आपने नाइंफ में पड़ा है इस चैप्टर था है है जाने पार है यह टो चीजह जो थी वारी पैरेंट्स अलग होती तो variation कुछ फ़रख होता है अलग होता है वह chapter आपको याद होगा हेरेडिटी वैरेशन वाले जिसमें मेंडल के experiments थे वह पी प्रांट्स पे उसने किया थे बहुत सारे experiments लास्ट यह वह बहुत important था आपको मेंडल्स experiments monohybrid cross वाला और dihybrid cross वाला दूनों टाइप के उसके जो experiments थे बहुत important थे तो हम लोग इस chapter में इस साल उससे थोड़ा आगी जाएंगे हम लोग देखेंगे कि हेरेडिटी क्या है और evolution क्या है तो तो दो चीजें clear होगे आपको कि what is heredity and what is variation heredity जो हम उपने parents जैसे दिखते हैं और हमारे बच्चे जो हमारे जैसे दिखेंगे यह दिखते हैं वो है heredity variation जो हम अपने parents से थोड़ा बहुत अलग दिखते हैं उसको थे variation थोड़ा सा अलग होता है तो जिस तरह hierarchy से characters एक generation से दूसरे generation जाते हैं इससी तरह variation थोड़ा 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 फरक हर generation भी होता रहता है exactly true copy नहीं होता है है अपने parents के या फिर किसी के इसके बहुत सारे characters होगा थोड़ा नहीं होगा तो यह थोड़ा नहीं है वो है variation इस chapter का जो तीसरा important point है वो है evolution evolution का मतलब होता है gradual changes जो changes slowly slowly आते हैं और उसके पात जब हजारों साल बाज आप देखते हो तो कोई चीज़ पुरी तरह से change हो जाती है उसको बोलते है evolution evolution is the gradual change occurring in living organism over a long duration this is very slow going process through which development of organisms जैसे आपने सुना ही होगा कि पहले हम हमारे जो ancestors थे एक और वो monkey थे monkey से फिर दीरे दीरे उन में changes आते गए थोड़ी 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 changes आते गए कुछ हजारों सालों में लाकों सालों में फिर वो अब बन गए है और अब से फिर धीरे से फिर हो मॉसापियन जो मॉड्रमाना है उसमें हो जो बन गए तो यह जो प्रोसेस एक जो ग्राजुल चेंजेज़ वो एक दिन में ऐसा नेवा कि मंक्की उठा हूं और वो इंसान बन दे बने गा तो इस बनने का फिर प्रोसेस था ही इसमें ग्रैजुली चेंजेस के और जैसे जो एक चीज पूरी तरह से अलग दिखने लगती है, काईस हजारों सालों बाद तो उसे रहते एवालूशन जितले भी और्गनिजम का डेवलप्मेंट हुआ है, वो सब बिकाउज आप एवालूशन हुआ है तो इवोलिुशन के खूजाँ जिसंसा जो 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 चेंज़ आए, वो धीरे-दीले थोड़े-थोड़े तो चेंज आते रहे हैं और वो पर्मicon नेंट होते हैं जैसे the monkey foam's the tail रहीहोगे तो जो बहीन है तो बंद रही है तो चेंज is permanent होना उसे कहते हैं वो अब नाइन स्टेंडर्ड की ही दो चीज़े हैं जो हमें इस चैप्टर में बार-बार आएंगे वो पढ़ना है वो है DNA और RNA तो DNA क्या है DNA का आपको यह तो पता ही होगा कि हमारा DNA रहता है हमारे क्रोमोजोम के अंदर क्रोमोजोम क्या है आपने नाइन्थ में यह से पढ़ा था कि स्ट्रक्चर इन दर नूकलियस आप सेल्स दैट कैरीज थे हैरिटी केरेक्टरिस्टिक्स को लेके जाता है एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन लेके जाता है वह था उसे कहते हैं क्रोमोजोम लास्ट यह हमने पढ़ा था कि टाइप्स आप क्रोमोजोम पढ़े थे हमने चा टाइप के क्रोमोजोम थे हैं उसके आपको याद होगा उसका डाइगराम की था जो एक सम्में इंपोर्टन था आने के लिए इसाब से एक टाइप आप क्रोमोजोम थे हैं मेटासेंट्रिक सब मेटासेंट्रिक एक्रोसेंट्रिक और लास्ट था टेलोसेंट्रिक तो यह और उसके डाइगराम भी हमने देखे देखे हैं, मेतासेंट्रिक में क्या है, सब मेतासेंट्रिक जो L शेप का था, हाँ, तो वह समें हमने देखा था, तो यह जो डेफिनिशन हमने क्रोमोजोम का पढ़ा उसमें था कि, तो इसमें था कि, इससे पता था कि, क्रोमोजोम जो है, कहा पढ़ा रहता है, तो इसका मतलब जो हमारा DNA है, वो भी कहा रहता है, सेल के नुकलियस में तो यहां पे हमें DNA और RNA दोना पढ़ रहा है, तो DNA जो है, DNA कहा रहता है, नुकलियस के अंदर, जैल के नुकलियस के अंदर DNA है, और RNA कहा है, RNA जो है, वो नुकलियस के बाहर रहता है, वा इस चेप्टर में जो एक टॉपिक है, important हो है, transcription, translation and translogation, वो चीज समझने से पहले हमें लेले समझना होगा DNA क्या है, और RNA क्या है, और RNA के तीन दिन देता है तो जैसे DNA का फूल फॉर्म हमें देखा था जैसे हमने DNA हमने DNA का फॉल फॉर्म देखा था जो है लिए FY relay उसी तरह RNA का फुल फॉर्म है Ribonucleic Acid RNA और RNA के तीन टाइप होते हैं सबसे पहला है RRNA, सेकंड है mRNA और थर्ड है tRNA यह क्या है वी पर्दा जोते है तो RRNA मतलब होता है R4 Ribosomal RNA और mRNA में M for messenger RNA और तीसरा है जो tRNA उसका नाम है T for transfer RNA तो एक होगे Ribosomal RNA, messenger RNA और थर्ड वन इस transfer RNA तो आगे बढ़ने से पहले हम लोग DNA और RNA का distinguish देख लेते हैं DNA क्या है, RNA क्या है, DNA है इसका full form Deoxy Ribonucleic Acid RNA है Ribonucleic Acid DNA क्या है, वो genetic heritage material है और RNA is not genetic heritage material and third point ही जो है DNA is double stranded और RNA is single stranded last year आपने पड़ा था कि DNA का जो structure है वो double stranded है और RNA का है single stranded है DNA के जो size और हम देख होगे, तो DNA is much larger than RNA with millions of nucleotides, millions of nucleotides size के अंदर, DNA के अंदर RNA is much smaller with hundred to thousand nucleotides DNA के अंदर होता है, DNA has deoxy ribose sugar, RNA has ribose sugar DNA का जो हमने पहले भी पड़ा लोकेशन के रहा है, DNA is mainly located in the nucleus of the cell तो जादा करे के DNA कहा है, mainly nucleus में है cell के और RNA का लोकेशन कहा है, RNA is mainly located outside of the nucleus that is cytoplasm, cytoplasm जो cell के दो पात होते हमने पड़ाई, nucleus है, तो जो साइटोप्लास है, तो वो स्यादा करें जो RNA है, वो रहता है, cytoplasm, जो रहने रहता है, तो रहने रहता है, तो तीन पात हमने आप्रिप्षिक्टम पड़ा था, तो उसमें जो mRNA है, वो nucleus में रहता है, और बाक्ती जो RNA है, वो खारते हैं, साइटोप्लास है, DNA has four nitrogenous bases, four nitrogenous bases लास्ट एर भी आपने देखा था, adenine, duanine, cytosin और thymine, तो उसको AG, CT यह करते हैं, और RNA has four nitrogenous bases, वो nitrogenous bases है, adenine, duanine, cytosin यह वो तीन DNA वाले हैं, लास्ट जो nitrogenous base है, इस यूरेसे, तो A, G, C, U, और DNA में A, G, C, T अब हम दो देख लेते हैं जो process of transcription, translation और translocation में उसके बारे हैं, तो जैसा कि मैं देखा, cell के दो पार्ट हैं, एक है cytoklasm, दूसरा है nucleus, cytoklasm में ज्यादा परके RNA है, और nucleus में है DNA, RNA के तीन पार्ट है, एक है rRNA, second है tRNA, और last है mRNA, तो जो mRNA है, वो कहा रहता है nucleus में, और बाकी जो दो mRNA है, एक है rRNA, और दूसरा tRNA, वो कहा रहता है cytoklasm, इतनी चीज़ी क्लियर हो, हातों देखते हैं, तो सबसे पहले होता है कि जो DNA है, जो nucleus में है, उससे फर्म होता है mRNA, DNA से फर्म होता है mRNA, और mRNA कहां पर रहे, वो nucleus में उसके बाद क्या होता है, mRNA MB Nucleus और नुुकलियस कि बाहर चाता है तब क्या बनता है उसे प्रूटीन क्बимु कटो यहां पर प्रे में प्रूशिस में नियुकलियस कुना नमें प्रूब हुआँ या फेले हैं प्रोसेस दीखें, उसमें जो फर्स्ट प्रोसेस है, जो प्रोसेस है, ब्रोसेस है, DNA से MRNA बनने का प्रोसेस, उस प्रोसेस को कहते हैं, ट्रांस्क्रिप्शन, ठीक है, तो वो प्रोसेस है, ट्रांस्क्रिप्शन, ट्रांस्क्रिप्शन मतलब DNA से MRNA का फोमेशन जो हो रहा है, और mRNA से mRNA जो है नूकलिस के बाहर आएगा और पहार आने के बाद वो गन्वर्ट हो जाएगा प्रोटीन में तो यह जो second process है मतलब mRNA से प्रोटीन में गन्वर्ट होना इस process का नाम है Translation तो दो process के लिए होगा Transcription DNA to mRNA Translation mRNA to protein आपकी बुक में page number one और आज पर अगराप में आप देखा वहाँ पर एक टर्म है वो है Central Dogma Central Dogma basically क्या है Central Dogma है DNA से जो mRNA का synthesis हो रहा है जो formation हो रहा है this is called as Central Dogma ठीक है वहाँ पर दिया है the proteins are synthesized by DNA through RNA this is called Central Dogma Central Dogma का process के है Central Dogma में आता है दो चीज़े Transcription Translation DNA से mRNA बना और mRNA से protein बना यह जो पुरा process है यह process है Central Dogma अब नेक्स्ट है एक दूसरा वर्ड है वो है ट्रिपले कोड़ॉन कोड़ॉन क्या होता है वह हम दो देखते हैं आपके पेज नंबर 2 के सबसे टॉप पे जाओ आप देखो आपे The mRNA formed in nucleus comes in cytoplasm It brings in coded message from DNA The message contains the codes for amino acids The code for each amino acid consists of 3 nucleotides It is called as triplet codon So, what does this mean? The mRNA form in nucleus and cytoplasm In cytoplasm, what does this mean? In DNA, it is a coded message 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 Amino acid Amino acid The next step is After transcription step, MRNA form What does mRNA make? It is a protein synthesis What does protein make? Amino acids Amino acids The code for amino acids consists of 3 nucleotides The code for each amino acid consists of 3 nucleotides It consists of 3-3 nucleotides Since it is a pipe group The ones in this group 2-3 nucleotides Then it is a coded message So, codons There is a coded message for amino acids Why do this? There is a coded message for amino acids What does amino acids make? What does protein make? Protein make it So, what does message remain With codon The coded message for which one? The coded message for codon Temperature इसलिए इसका नाम है ट्रिप्ले कोड़ान यहां पर एक amino acid के बात रहे हैं तो आपको पता होगा है कि human body के अंदर या जो भी living organism से दुसरे के अंदर 20 types of different types of amino acids होते हैं तो यहां पर basically amino acid के बारे बात करें कि कोड़ान के हैं 3-3 nucleotide का set है इसलिए इसका नाम है ट्रिप्ले करों उसलिए message बता है message इसके लिए होता है आप उसके coded message बता है amino acids के लिए amino acids को क्या करना है amino acids को करना है protein synthesis करना है protein में convert होना protein बनाना है उसे amino acids है protein का basic unit है amino acids join होके protein form करते है आप आपको पता है कि 20 टाइप के amino acids से वो अलग अलग टाइप के protein बना सकते हैं depending upon कौन सा amino acid किस के सब जाएं लेता है और अपने combination के असाब से वो अलग अलग टाइप के protein बनाते है as per body's requirement तो जब आपका protein synthesis हो जाता है तब जो mRNA है उसका काम वहां पर क्या हुआ पूरा हो गया और वहां भी खतम हो जाता है तो इसलिए mRNA को जो बोलते हैं temporary RNA लेक्स टाइम जब आपको फिर से protein की जुरुरत होगी तो पूरा process फिर से repeat होगा आपका DNA क्या बनाएगा फिर से mRNA बनाएगा और mRNA क्या करेगा nucleus में है nucleus से बाहर आएगा cytoplasm में cytoplasm में आएगा और उसके अंदर क्या होगा mRNA के अंदर होगा codones, codones क्या होते हैं وो message होते हैं किस केलिए message होते हैं? वो immune acids केलिए message होते हैं उस message में यह होता है कि किस टाइब का protein bloody को चाहिए तो उसी टाइब का proyecto protein बनाते हैं जैसे ही amino acids join हो जाते हैं protein form हो जाता हैं तब यहां फिर आपके mRNA का का तो यह आपका सेंटर डॉक्मा पजी प्रोसेस था, उसके अंदर दो चीज़ें थी हमें सुखी, ट्रांस्क्रिप्शन, ट्रांस्क्रिप्शन था, DNA से MRNA बनना, और सेकेंड था, ट्रांस्क्रिप्शन के बाद, ट्रांस्क्रिप्शन, ट्रांस्क्रिप्शन में क्या हुआ, MR से प्रोटीन सिंथेस हो एक बनना तो यह दो प्रोसेस हैं वुजाद अखो तो जो अपना सेकेंड प्रोसेस था था ट्रास्टिशन और ट्रास्टिशन में क्या हो रहा था कि फॉर्म हो रहा था अमेलो एसीट से प्रोटीन प्रोटीन हो रहा था इसमें है कि MRNA is made up of thousands of triplet codon as per message on MRNA, amino acids are supplied by the tRNA तो जैसे MRNA के अंदर codon होता है वैसे tRNA, tRNA जो कहाँ है साइटोप्लासम में, अभी आपका जो MRNA है, MRNA नुकलेस से साइटोप्लासम में, साइटोप्लासम में, tRNA है, tRNA के अंदर होता है anti codon, codon है और सका complementary होता है anti codon, complementary sequence होता है to the codon on the MRNA, this is called as translation, तो किस प्रॉसस को क्या होता है, translation, translation से क्या होता है, amino acid से आपका protein में, the amino acid brought in by tRNA are bonded together by peptide bonds with the help of rRNA, during this process the ribosome keep on moving from one end of mRNA to another end by distance of one triplet codon, this is called as translocation next paragraph, the living organism is a translocation, the translocation, the drug change होता है, तो एके triplet codon छोड़के, जो mRNA के अंदर जो triplet codon है, एके triplet codon छोड़के, दूसरे भी ribosomes जोहां दो move करते रहते हैं, और यह जो process है, एके codon का distance रहते हैं जो move हो रहा है, this is called as translocation next paragraph, the living organisms can produce a new individual like themselves, due to genes only and some of those genes are transmitted to the next generation without any changes, due to this, some of the characters and parents are transmitted to their offspring, तो जो giving organisms है, वो उनका जो gene है, वो transfer होता है, इसलिए उनके कुछ character transfer होते हैं अगले generation में, तो इसलिए parents के जो characters है, वो offspring के अंदर दिखते हैं, offspring मतलब बच्चों, बच्चे, however sometimes sudden changes occur in those genes, sometimes any nucleotide of the gene change its position that causes a minor change, which is nothing but the mutation. तो कभी कभी क्यो होता है कि कोई nucleotide newacher है, उसने position change कर लेता है, वो unwanted होता है, बीना अंचाहिद होता है, जो क्यों होता है। ने पता है, कि जब अकना position change कर लेता है, तो उसकी अंदर जो changes आज़ता है, minor changes आजाते है, उसको बर दे mutation है, ठीक है? निएशन भी माइनर, बड़ सम्में भी कंसीडरेबल, जब मुटेशन होता है तो अगले जनरेशन में खरेक्रस्टिक में चेंजे आते हैं, अब कुछ बीमारियां जो है, वो पैरेंट्स में नहीं हैं, लेकिन बेबी में आ जाती है, तो वो हते हैं, मुटेशन के वजह से है कभी-कभी मुटेशन जो होता है, वो मामुली मुटेशन होता है, थोड़ा बहुत होता है, और कभी-कभी कंसीडरिबल होता है, बहुत साधा मुटेशन होता है, inaudition inaudition may cause genetic disorders like sickle cell anemia के last line पर लाइन पर आती है तो inaudition के उड़े से बहुत सारे genetic disorders हो लिचे टेट हो यह गोजे नाइन पर लोग जब अधी के जो प्रोसेस्स छलते रहता है कौन सा प्रोसेस्स कुछ कर्कटरिस्टिक्स आते हैं तो वह है डीट होगा है और कुछ changes होचते रहते हो ही तो variation होगे और यह variation जब permanent हो जाता है तो धीरे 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 गावलुशन होता है तो इस इस एवर्लास्टिंग प्रोसेस एड़ डाविन's theory of natural selection तो Darwin's theory of natural selection है कि जो strongest है जो की test है बरी सरवाइब करीगा तो, नेक्सफ लेक्टेर में हम एक्षेटे में हम कहीए हैतने इस सेरा नेक्स लेक्टेर में how to three lecture typically एकर शारी हैरी याद कर करना अब तर्श on जो इमपोटेन चीज्रे है और एकर अब इत् activity जो इसे याद कर करना आप करते टाइम आपको गली इतना जब ध्यान रखोंगे कि पहले मरने मरने तयाव निक्यस में होता और ये सब चेचेचेचे आप समझ के याद करोगे तो वह असाने से आता जाएगा नहीं निक्यस से आता था तो अपन फिर से उसको रिवाइस करेंगे इसको डाउट रहेगा हैं तो अगली लेक्चर में अ उसके बाद ही जब चैटर स्वितर करकरके पाँ से घृऔँ पर समय ले अगे तक विसके बारने 이 सकषर का नेलेंगे, नेक्स लेक्चर में व्सका में पढ़ेंगे तो थोड़ा आपली पढ लेना, एविडीनस, एविडेंसेन जुक अशे इसी और बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है, तो आज के भी इतना फिर अब कल देखते हैं.